हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप रोजाना स्टडी का टाइम निकाल रहे होंगे। एग्जाम अब ज्यादा दूर नहीं है, समय निकालना शुरू कर दो। आज हम अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम स्टडी करेंगे, यूलिसिस। यूलिसिस की जो खास लाइंस है जो एग्जाम में आ सकती हैं और जो स्टोरी में सहायक होंगी, वो लाइन टू लाइन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। इसके अलावा जो जितने भी फैक्ट्स हैं, तो शुरू करते हैं बिना टाइम को बर्बाद किए। यूलिसिस ये लिखी गई थी 1833 में, जब आर्थर हलाम की डेथ हुई थी 1833 में। उसके बाद में उन्होंने जो है कई सारी पोएम लिखी थी उनकी याद में, तो उनमें से एक पोएम ये भी है और पब्लिश हुई थी 1842 में, काफी समय बाद ये पब्लिश हुई थी। ये एक ब्लैंक वर्स पोएम है। ब्लैंक वर्स पोएम, इसका मतलब क्या है? अनराइम्ड आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है। अनराइम्ड आयम्बिक पेंटामीटर मींस जो पोएम का जो स्टेंजा होता है वो अनराइम्ड होता है, वहां पे आपको राइमिंग स्कीम नहीं मिलेगी, अनराइम्ड राइमिंग स्कीम नहीं मिलेगी। और आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है। जो लाइन होगी वो ठीक ठाक बड़ी होगी, ये नहीं होगी कि जरा सी लाइन हो, ठीक ठाक बड़ी लाइन होगी। उसको आप 5 मीटर में डिवाइड कर लो, 1 2 3 4 5। इसमें क्या होगा, एक अनस्ट्रेस्ड, एक स्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड, स्ट्रेस्ड, इस तरह से चलता है। जैसे अटेम्प्ट, अटेम्प्ट में एक साइलेंट होता है और टेम्प्ट, इसमें जो होता है ये स्ट्रेस्ड होता है, अनस्ट्रेस्ड, स्ट्रेस्ड, इस तरह से जो होता है 5 फीट में हम डिवाइड करते हैं। तो अनराइम्ड होती है और आयम्बिक पेंटामीटर में ये लिखी जाती है। ये जो पोम है ये ड्रामेटिक monologue है। ड्रामेटिक monologue से मतलब क्या है? Monologue means dialogue, log means हो गया बातचीत, डायलॉग, डायलॉग में दो लोग बात करते हैं, डायलॉग दो लोगों के बीच में संवाद होता है। monologue, मोनो मींस हो गया वन, एक, एक ही जना बोलने वाला होता है। monologue जनरली पोम में मिलेगा। रॉबर्ट ब्राउनिंग का नाम जो है monologue से बहुत जुड़ा हुआ है। इसके अलावा ड्रामा में भी ये आपको मिलेगा। monologue में एक जना बोलता है, बाकी लोग जो होते हैं वो लिसनर होते हैं, केवल सुनने वाले होते हैं। एक व्यक्ति भी सुनने वाला हो सकता है और ज्यादा लोग भी हो सकते हैं। यहाँ पे जो है एक जना बोलने वाला है वो है यूलिसिस। और ये ड्रामेटिक क्यों कहते हैं? नाटकीय है। इसमें जो बोलने वाला स्पीकर होता है वो अपनी फीलिंग्स जो उसने करा वो बात करता है, ऐसा लगता है जैसे नाटकीय कोई नाटकीय संवाद चल रहा है। तो ड्रामेटिक monologue होता है, एक ही जना बोलने वाला होता है, बाकी लोग सुनने वाले होते हैं। इसमें बोलने वाला यूलिसिस है और यूलिसिस का जो दूसरा नाम है ध्यान रखिएगा वो ओडिसिस भी है। जो पिछली पोम थी लोटस ईटर्स, उसमें हमने ओडिसिस के नाम से जो है संबोधित करा है। जो पुरानी पोम थी मैंने अभी पढ़ाई भी है, उसमें ओडिसिस के नाम से, तो दो नाम है इसके, एक तो यूलिसिस और दूसरा ओडिसिस। होमर ने एक ग्रीक एपिक, एक ग्रीस लैंग्वेज में एक महाकाव्य लिखा था द ओडिसी, उससे ये प्रभावित है। और दूसरा जो डांटे थे इटालियन पोएट, उन्होंने एक पोम लिखी थी द इन्फर्नो, उससे भी ये प्रभावित है। मेन जो है, जो ग्रीक राइटर थे होमर, उनके वर्क ओडिसी से ये बिल्कुल प्रभावित है, उसका जरूर ध्यान रखिएगा। अगर बात करें अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की, तो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने जो है अपनी पोम का जो मेन हीरो है, जिसको यूलिसिस कहेंगे या फिर कहेंगे ओडिसस, ओडिसस जो दूसरा नाम है ओडिसस, इसको थोड़ा अलग दिखलाया है। होमर ने जो अपना वर्क था उसमें यूलिसिस को क्या दिखलाया था, ओडिसिस को क्या दिखलाया था कि वो 10 साल लड़ाई लड़ी उसने ट्रॉय में, उसके बाद में वो थका हारा घर गया अपने सैनिकों के साथ में रहने लगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग दिखलाया है अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन। उन्होंने दिखाया है कि जो यूलिसिस है, ओडिसस जिसका दूसरा नाम है, वो घर पहुँचा 10 साल की लड़ाई के बाद में थका हुआ है, लेकिन उससे जो घर का जो रोजमर्रा के कार्य है वो बड़े बुरे लगने लगे। अब क्या है कि वो लड़ाई लड़कर आया, उसे एडवेंचर की आदत हो गई है। अब घर में क्या है, घर में वो अपनी वाइफ से मिल रहा है, अब वो बुरी लग रही है, उस अपने लोगों से मिल रहा है, भले ही वो राजा है, यूलिसिस राजा है, लेकिन अब वो भी बुरा लग रहा है, लोग भी उसे बुरे लग रहे हैं जिससे रोजाना मिलने आते हैं। आसपास की सारी चीजें बुरी लग रही हैं, अपना देश बुरा लग रहा है। अब वो एडवेंचर पे जाना चाहता है और अपने लोगों को कहता है कि ये जो बोरिंग लाइफ लाइफ हम जी रहे हैं ये बेकार है, अब जो है हमें किसी एडवेंचर पे निकलना चाहिए। तो यहाँ पर एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू रखा है अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने कि यूलिसिस अपने लोगों से कह रहा है, यूलिसिस बोल रहा है, यूलिसिस अपने लोगों को कह रहा है कि अब हम फिर एडवेंचर पर हमें चलना चाहिए, भूल भले ही बूढ़े हो गए लेकिन अब हम एडवेंचर पे जाएँगे। तो शुरू करते हैं first line, it little profits. Little होता है ना के बराबर। देखो पोम में कुछ लाइनों का मतलब निकल आता है, कुछ लाइनों का हमें पोम का मतलब निकालना पड़ता है। इट लिटिल प्रॉफिट्स, लिटिल हो गया ना के बराबर, ठीक है, प्रॉफिट्स ना के बराबर ही फायदा है, बहुत ही कम फायदा है, या कहें बहुत ही बेकार है। उल्टा बोल लेते हैं, ना के बराबर फायदा है या बहुत ही बेकार है। That an idle king, idle means आलसी, एक राजा होना आलसी, एक राजा होना और आलसी पड़े रहना, भाई राजा हूँ ठीक है और आलसी पड़े रहना, कुछ है ही नहीं करने को, अब जंग लड़कर आए, लड़ाई लड़ी, अब हम घर पे पड़े हुए हैं, तो बहुत ही बेकार है। इट लिटिल प्रॉफिट्स बहुत ही कम फायदेमंद है एक राजा होना और आलसी पड़े रहना, बिल्कुल एकदम बिल्कुल बेकार है। नेक्स्ट लाइन, ये शुरुआती लाइन है। बाई, बाई मीन्स होता है पास, ठीक है, नियर, बाई पास के लिए भी यूज करते हैं। स्टिल यहाँ पे बुझा हुआ, जो बुझा हुआ, ये बुझा हुआ है हर्थ चूल्हा, जो बुझा हुआ चूल्हा है उसके पास बैठे रहना, राजा हूँ ठीक है, अब कुछ करने को है नहीं, ठीक है, खाना बनता है उसके पास बैठे रहना। Among these barren cracks, cracks, cracks होती है ऊँची नीची जगह, जमीन को कहते हैं क्रैक्स, ऊँची नीची चट्टाने। जो यूलिसिस जहाँ रहता था इथाका, वो पहाड़ी जगह है, उसको उसने बैरन क्रैक्स का है, बंजर चोटियाँ, बंजर पहाड़ी इलाका। इन बंजर पहाड़ी इलाकों में रहना, इथाका में रहना, चूल्हे के पास रहना बुझे हुए, ये बड़ा ही एक बोरिंग काम है, एक आलसी राजा जैसा लग रहा है मुझे।
Matched with an aged wife, अब मैच्ड को भूल जाओ, एजेड वाइफ, मेरी एक बूढ़ी वाइफ है, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी वाइफ भी अब बूढ़ी हो गई, हर कोई उसे बुरा लग रहा है, ठीक है, आसपास के लोग बुरे लग रहे हैं। अब मेरी एक बूढ़ी वाइफ है, आई मैट, मैं मिलता हूँ, ये अलग तरीके से लिखा है पोम में, मैं मिलता हूँ एंड डोल, और देता हूँ, गिव, और देता हूँ अनइक्वल लॉज, जो अनइक्वल लॉज हैं, जो बेकार के लॉज हैं, अनइक्वल, जो बिना बराबरी के लॉज हैं, उनके आधार पर मैं अपना न्याय देता हूँ। हमें न्याय देना मीनिंग निकालना है, डोल मीन्स होता है प्रदान करना, ठीक है, डोल प्रदान करना, मैं प्रदान करता हूँ अनइक्वल लॉज के आधार पे, जो बेकार के लॉज के आधार पे मैं अपना न्याय देता हूँ। सैवेज रेस, जो बेकार के लोग हैं, जो बेकार की प्रजा है, प्रजा भी बेकार लग रही है, बेकार प्रजा। रेस, रेस मीन्स लोग, अनसैवेज होता है जंगली, असभ्य, जो असभ्य प्रजा है उनको मैं अनइक्वल, बेकार के कानून के आधार पे न्याय देता हूं। तो हर चीज मुझे अब बुरी लग रही है। तो यहाँ पे जो बिल्कुल वो अपनी लाइफ से बोरिंग हो चुका है। और ये शुरुआती चार लाइंस में, ठीक है, ध्यान रखना, शुरुआती चार लाइंस ये यूलिसिस की हैं। फिर बीच की कुछ लाइन छोड़िए, अनइम्पोर्टेंट है। आई कैन नॉट रेस्ट, इतना देखो बस, मैं आराम नहीं कर सकता। अब वो साफ साफ कह रहा है मैं आराम नहीं कर सकता, कहना मतलब है तुम भी तैयारी में लग जाओ अब, ठीक है, मैं आपसे कह रहा हूँ अब तैयारी में लग जाओ, थोड़ा थोड़ा समय निकालो और पढ़ाई का और बाकी काम भी करते रहो, ठीक है। आई कैन नॉट रेस्ट, मैं आराम नहीं कर सकता। फ्रॉम ट्रैवल, अब थोड़ा सा इसको भूल जाओ, फ्रॉम ट्रैवल, इसको मीनिंग को थोड़ा सा अलग तरीके से करो, मैं आराम नहीं कर सकता। फ्रॉम ट्रैवल, मुझे ट्रैवल करना है, ठीक है। I can not rest from travel, मैं अब ट्रैवल करने से नहीं बच सकता। थोड़ा हमें मीनिंग को अलग तरीके से देखना, आई कैन नॉट रेस्ट, मैं आराम नहीं कर सकता। फ्रॉम ट्रैवल, मुझे ट्रैवल करना है। आई विल ड्रिंक लाइफ, मुझे life, drink life to the lees. अब ये पुराना एक ईडियम है, जैसे एक इंग्लिश का ईडियम होता है I have had many rivers of water, I have present perfect में I have had many rivers of water, मैंने कई नदियों का पानी पिया है, मींस मैंने घाट घाट का पानी पिया है। इसका दूसरा मतलब क्या होगा हिंदी में, मुझे बहुत एक्सपीरियंस है, I I have had many rivers of water, मुझे बहुत एक्सपीरियंस है। तो यहाँ पे क्या है, same meaning, I will drink life, मैंने घाट घाट का पानी पिया है, मुझे बहुत एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो यहाँ पे वो कह रहा है मुझे रेस्ट, आराम नहीं करना है, मुझे ट्रैवल करना है, फ्रॉम ट्रैवल, मुझे ट्रैवल करना है। आई विल ड्रिंक लाइफ, मैंने घाट घाट का पानी पिया, मैं, मुझे बहुत एक्सपीरियंस है। तो वो एडवेंचर पे जाना चाहता हूँ अपने लोगों से, अब वो कह रहा है। बीच की लाइनें कुछ छोड़ी हुई है। I am become a name, अब देखो पहले लाइन को खुद पढ़ो फिर बाद में मैं अभी बतलाता हूँ।
I am become a name, मेरा एक नाम है, मीन्स मेरे एक प्रसिद्धि है, मेरी प्रसिद्धि है, मुझे सब जानते हैं। I am become a name, मेरा एक नाम है। फॉर ऑलवेज रोमिंग, मैं हमेशा घूमता रहता हूँ, घूमना, मैं हमेशा घूमता रहता हूँ, रोमिंग, घूमता रहता हूँ, विद अ हंग्री हार्ट, एक भूखे हृदय के साथ, एक भूखी ललक के साथ में मैं हमेशा घूमता रहता हूँ। भाई दस साल लड़ाई में बिताए तो एक एक्सपीरियंस बोल रहा है, फॉर ऑलवेज रोमिंग, मैं हमेशा घूमता रहता हूँ विद अ हंग्री हार्ट, भूखे हृदय के साथ। अब यहाँ पे कुछ लाइंस छोड़ी हैं, ये शुरुआत, ये जो लाइंस है ये इसको ध्यान देना है हमें। वो बोल रहा है यहाँ पे एक अपने बारे में बतला रहा है, मेरा एक अपना नाम है, रुतबा है, और मैं घूमता रहता हूँ एक हंग्री हार्ट के साथ, एक भूखे हृदय के साथ। एंड ड्रंक डिलाइट और battle with my peers, peers होते हैं साथी, बैटल लड़ाई, डिलाइट आनंद। अब मीनिंग पूरा करो, ड्रंक पीना, यहाँ पे है चखा, थोड़ा सा मीनिंग को पूरा करते हैं, चखा। मैंने अपने साथियों के साथ, यूलिसिस जो है वो कह रहा है मैंने अपने साथियों के साथ लड़ाई के आनंद को चखा है। ट्रॉय में जो लड़ाई हुई थी, लोटस ईटर में भी यही कहानी थी, जो ट्रॉय में लड़ाई थी, जो ओडिसियस और यूलिसिस दूसरा नाम है, उसमें वो कह रहा है कि मैंने अपने साथियों, तुमसे कह, वो अपने साथियों से जो है उनसे कह रहा है, मैंने अपने साथियों के साथ लड़ाई के आनंद को चखा है ट्रॉय के मैदान में। ट्रॉय के मैदान में जो लड़ाई लड़ी थी उसमें लड़ाई के मैदान के लड़ाई के आनंद को चखा है। फार ऑन द रिंगिंग, दूर, भाई ट्रॉय जो था वो समुद्र पार था, दूर। रिंगिंग प्लेन्स, घुमावदार प्लेन्स और विंडी ट्रॉय, सेम चीज है, रिंगिंग प्लेन्स, जो ट्रॉय के जो घुमावदार मैदान थे वहाँ पर बहुत दूर मैंने लड़ाई के स्वाद को चखा है अपने साथियों के साथ। ये दोनों लाइनों का मतलब है वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इसे देख लो एक बार। आगे बढ़ते हैं, कुछ लाइन छोड़ी यहाँ पे। How dull it is to pause, pause होता है रुकना, पॉज होता है ना टीवी में। हाउ डल, कितना नीरस है, कितना नीरस भरा है, टू पॉज रुकना, कितना नीरस भरा है रुकना। टू मेक एन एंड, रोजमर्रा के कार्य करना, टू मेक एन एंड आजीविका चलाना होता है, यहाँ पे है रोजमर्रा के कार्य करना, जो रोजमर्रा के कार्य हैं, भाई लोग आ रहे हैं मुझसे परामर्श ले, ले रहे हैं, मैं राजा हूँ, ठीक है, तुमसे भी लोग, तुम्हारे पास भी जो मिलते होंगे लोग, अपने साथियों से कह रहा है। तो जो टू मेक एन एंड, जो रोजमर्रा के कार्य हैं, हाउ डल, कितना बुरा है, कितना नीरस भरा है, इट इज टू पॉज, रुकना और रोजमर्रा के कार्य करना। अब अगली लाइन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टू रस्ट, रस्ट मान होता है जंग, अनबर्निश्ड। देखो ये जो है ना वार्निश जो है, ये जब इंग्लिश को यूज करा जाता है पोम में तो बदल देते हैं। वार्निश को थोड़ा अलग तरीके से लिखा है पुराने उसमें, अनवार्निश्ड मींस अनपॉलिश्ड, अनपॉलिश्ड ये वर्ड यूज नहीं होते हैं कहीं। Not to shine in use. अब इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब है किसी मेटल पर रस्ट, जंग लग जाता है, नॉट टू शाइन, और वो नहीं चमकता, नॉट टू शाइन नहीं चमकता, जंग लग जाता है किसी मेटल पर वो नहीं चमकता। अनवार्निश्ड, अगर उसे अनपॉलिश करा जाए, मींस उस पर पॉलिश ना करा जाए। नॉट इन यूज, और ना ही उसे यूज करा जाए, मींस अगर किसी मेटल पर अनवार्निश्ड, अगर किसी मेटल पर वार्निश ना करा जाए और नॉट इन यूज, नॉट यहाँ पे यूज करेंगे, और ना ही उसे यूज करा जाए, लोहे को अगर आप यूज ना करो तो क्या होगा? रस्ट, वो रस्ट लग जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। अगर किसी मेटल को हम अनवार्निश्ड, अनपॉलिश्ड रखें, उस पर पॉलिश ना करें और ना ही उसे यूज करें, तो उस पर जंग लग जाएगा। तो बहुत बड़ी बात कही है एक लाइन में। जब हम एक लाइन में बहुत गहरी बात करते हैं तो वो क्या होता है? एपिग्राम। यहाँ पे क्या है? ये एपिग्राम है। ठीक है, देख लो इसे एक बार, फिर आगे बढ़ते हैं। चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट, कुछ लाइन्स छोड़ी यहाँ पे, डॉट है। And this grey spirit yearning in desire. तो ग्रे जो होता है ये कलर के लिए यूज होता है। ग्रे जो होता है बुढ़ापे को भी बतलाता है, बुढ़ापे में बाल जो होते हैं ग्रे हो जाते हैं, तो बुढ़ापे को भी बतलाता है। एंड दिस ग्रे, और ये जो बुढ़ापा है, स्पिरिट, स्पिरिट अंतरात्मा, यर्निंग इन डिजायर, लल, लल, ललसाना, इसे कहेंगे एक तरीके से यर्निंग होता है अभिलाषा, अगर इसे कहूं तो अभिलाषा। कभी कभार हिंदी के वर्ड में दिक्कत आ जाती है, पता नहीं लग पाता कौन सा जो है सही वर्ड है इसका, अभिलाषा इन डिजायर। जो स्पिरिट है, अंतरात्मा, यर्निंग और डिजायर एक ही वर्ड है, वो अभिलाषा में जो है व्याकुल है, यर्निंग इन डिजायर, वो अभिलाषा में, डिजायर में व्याकुल है। एंड दिस ग्रे, बुढ़ापा आ गया है, लेकिन जो स्पिरिट है, भाई स्पिरिट तो बूढ़ी नहीं होती ना, आत्मा तो बूढ़ी नहीं होती, तो वो कह रहा है भले ही बुढ़ापा आ गया है, लेकिन जो स्पिरिट है वो अभी भी डिजायर जो है वो अभिलाषा में व्याकुल है, अभिलाषा में व्याकुल है। टू फॉलो, पीछा करना, पीछा करना चाहती है नॉलेज का। जो स्पिरिट है वो पीछा करना चाहती है, प्राप्त करना चाहती है ज्ञान का। लाइक अ सिंकिंग स्टार, देखो अब यहाँ पे लाइक आ गया सिमली, सिंकिंग स्टार की तरह, डूबते हुए तारे की तरह पीछा करना चाहती है। जैसे डूबता हुआ तारा होता है वो कैसा होता है, बहुत तेजी से जाता हुआ दिखाई देता है, बहुत तेजी से। तो व-, जैसे डूबता हुआ तारा बहुत तेजी से जाता है, उसी तरीके से जो मेरी स्पिरिट है वो नॉलेज को फॉलो करना चाहती है, वो पीछा करना चाहती है बहुत तेजी से। तो लाइन को देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। टू फॉलो नॉलेज, नॉलेज को पीछा करना चाहती है मेरी स्पिरिट, यूलिसिस कह रहा है, लाइक अ सिंकिंग स्टार, एक डूबते हुए तारे की तरह।
बियॉन्ड परे, अटमोस्ट, अटमोस्ट होता है बहुत ज्यादा, बाउंड ऑफ ह्यूमन थॉट, जो इंसानी सोच है उसकी जो बाउंड है, बाउंड्री है, सीमा है, उससे भी परे। तो मेरी जो अंतरात्मा है वो इंसानी सोच से भी परे जाना चाहती है नॉलेज का पीछा करने के लिए, नॉलेज को प्राप्त करने के लिए इंसानी सोच से भी परे जाना चाहती है। तो यहाँ पे पूरा हो गया है एक मतलब, पूरा यहाँ पे मीनिंग कंप्लीट हो रहा है। फिर यहाँ पे लाइन छोड़ी है, अपने साथियों को संबोधित करा, you and I are old, संबोधित करा है यहाँ पे, हम और तुम, तुम और मैं, तुम और मैं अब बूढ़े हैं। अपने साथियों को कह रहा है जो लड़ाई लड़कर आए हैं ट्रॉय में, दस साल लड़ाई लड़ी है, तो कह रहा है अब तुम और मैं बूढ़े हो गए। Old age hath yet its honour, old age का अपना एक सम्मान होता है, हैथ, हैथ मीन्स यहाँ पे हैज है, अपना एक सम्मान होता है, एंड टॉयल और परिश्रम होता है। भाई भले ही बुढ़ापा आ गया लेकिन ओल्ड एज में क्या परिश्रम खत्म हो जाता है? भाई ओल्ड एज में अपना परिश्रम होता है। तो वो कह रहा है old age hath, old age में बुढ़ापे का अपना एक सम्मान होता है और अपना एक परिश्रम होता है। तो हम परिश्रम तो अभी भी कर रहे हैं, तो इसका मतलब हमें जाना चाहिए एडवेंचर। वो इस तरह से जो है अपने लोगों को प्रेरित कर रहा है कि बुढ़ापे का अपना एक सम्मान होता है और अपना एक परिश्रम होता है। डेथ क्लोजेज ऑल, डेथ सब खत्म कर देती है, मृत्यु सब खत्म कर देती है। But something before the end, ere, ere होता है बिफोर, लेकिन एंड मृत्यु से पहले समथिंग कुछ करना है, करने की इंग्लिश नहीं दी है, बट समथिंग कुछ करना है, बिफोर द एंड मृत्यु से पहले कुछ करना है। डेथ क्लोजेज ऑल, मृत्यु खत्म कर देती है सब, बट समथिंग लेकिन कुछ करना है, ere before the end, ere means before, मृत्यु से पहले कुछ करना है। सम वर्क कुछ कार्य, ऑफ नोबल नोट कुछ खास कार्य, कुछ बड़ा कार्य, नोबल नोट मीन्स कुछ बड़ा कार्य, ठीक है, कुछ खास कार्य मे येट बी डन, वो अभी करना है, yet be to, yet be done passive voice में, वो अभी करना है। तो हम लोगों को अभी कुछ बड़ा कार्य अभी करना है, किसी एडवेंचर पर जाना है। तो एक लाइन इसे एक बार देख लो या स्क्रीनशॉट ले लो, इंपॉर्टेंट लाइन है ये। आगे बढ़ते हैं, हाँ लास्ट आ गए अब हम, लास्ट आ गए, बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट है। कम अपने साथियों, कम आओ, माय फ्रेंड्स मेरे साथियों आओ। It is not too late, ज्यादा लेट नहीं है हम, it is not too late, ज्यादा लेट, लेट नहीं है। टू सीक खोजना, अ न्यू वर्ल्ड एक नए संसार को खोजेंगे हम, अभी हम ज्यादा लेट नहीं है।
To seek a newer newer world, हमें एक नया संसार खोजना है। तो इस लाइन को देख लो, कम माय फ्रेंड्स, मेरे साथियों आओ, ज्यादा लेट नहीं, it is not too late, ज्यादा लेट नहीं है, to seek a newer world, कि अब हम नए संसार को नहीं खोज सकते, अभी इतना लेट नहीं हुए कि हम नए संसार को नहीं खोज सकते। फिर लाइन छोड़ी, अब ये लास्ट की लाइन आ गई, यहाँ से लेके पूरी लाइन जो है ये लास्ट तक है, और इसमें लास्ट का हमें लाइन को देखना है। एंड दो और यद्यपि we are not now that strength, हमारे पास वो स्ट्रेंथ, ताकत नहीं है जो जवानी में ताकत थी। वी आर नॉट नाउ, हमारे जो जवानी में ताकत थी वो हमारे पास नहीं है। नॉट नाउ, तो नॉट नाउ से मतलब निकालो अब नहीं है, दैट स्ट्रेंथ वो ताकत नहीं है। विच इन ओल्ड डेज जो है, इसको थोड़ा सा भूल जाओ अभी, इसको हम जो है इसके साथ में रखेंगे विच से। Moved heaven and moved earth and heaven, जो हिला देती थी जमीन और आसमान को। दोबारा देखते हैं, we are not now that strength, हमारे पास वो ताकत नहीं है। मूव्ड हिला देती थी अर्थ और हेवन को, मींस जवानी में जो हमारे पास ताकत थी वो अपने शूरवीरता से धरती और आसमान को हिला देती थी, वो हमारे पास ताकत नहीं है। Which in old days we are we are, लेकिन बुढ़ापे में, in old age, old age में वी आर वी आर, हम वैसे ही हैं। भाई ब-, शरीर कमजोर हुआ है लेकिन हम तो वैसे ही हैं। वी आर वी आर, हम हैं हम हैं, हम वैसे ही हैं वैसे ही हैं बुढ़ापे में। तो भले ही हम शरीर कमजोर हो गया लेकिन हम वैसे ही हैं। एक बार देख लो इसे, बीच में खांसी आ जाती है तो थोड़ा माइक जो है साइलेंट करना पड़ता है। वन इक्वल टेम्पर, टेम्पर यहाँ पे है दिमाग, माइंड, स्वभाव। टेम्पर वैसे स्वभाव को कहते हैं, यहाँ पे हम कहेंगे माइंड। हमारा एक इक्वल टेम्पर है, एक समान जो है वो टेम्पर है, स्वभाव है या को दिमाग है, माइंड है, हमारा एक समान दिमाग है। ऑफ हीरोइक हार्ट, और शूरवीर वाला हृदय, ब्रेव, और ब्रेव हार्ट है। हमारा जो हार्ट है वो ब्रेव है, बहादुर है। हमारा जो टेम्पर है, स्वभाव है, दिमाग है, वो भी इक्वल बराबर है। मीन्स हम बूढ़े हो गए लेकिन अभी वै-, दिमाग से, स्पिरिट से कमजोर नहीं है। अब अगला मीनिंग मेड वीक। अब यहाँ पे देखो मेड वीक से बड़ा अजीब सा लग रहा है। यहाँ पे क्या है, एक वर्ड लिखा होना चाहिए ना, फिजिकली मेड वीक, हम शारीरिक तौर पे कमजोर हो गए बाय टाइम, टाइम द्वारा और फेट द्वारा। तो यहाँ पे क्या है, पर्सोनिफिकेशन, टाइम और फेट जो है वो, टाइम जो है वो कमजोर कर रहा है, टाइम को पर्सोनिफाई कर रहा है। तो टाइम और भाग्य द्वारा, फेट द्वारा मेड वीक, हमें कमजोर कर दिया गया है। फिजिकली हमें टाइम और फेट द्वारा कमजोर कर दिया गया है। बट स्ट्रॉन्ग इन विल, लेकिन विल, विल होता है इच्छा शक्ति, इच्छा शक्ति होती है विल, इच्छा शक्ति में बहुत मजबूत है, स्ट्रॉन्ग, बूढ़े हैं लेकिन इच्छा शक्ति में हम अभी भी मजबूत है, बट स्ट्रॉन्ग इन विल। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, सेकंड लास्ट लाइन है, हम मजबूत है इन विल, इच्छा शक्ति में। लास्ट लाइन कई बार पूछी गई है एग्जाम में, टू स्ट्राइव, स्ट्राइव होता है संघर्ष करना, स्ट्राइव संघर्ष करना, टू सीक खोजना, संघर्ष करना खोजना, टू फाइंड पाना, एंड नॉट टू यील्ड और ना झुकना। यही हमारा अब एक ध्येय है, एक हमारा संकल्प है। टू स्ट्राइव संघर्ष करना, टू सीक खोजना, टू फाइंड पाना, मीन्स एडवेंचर को खोजना, संघर्ष कर, संघर्ष करना एडवेंचर के लिए, खोजना और पाना अपनी मंजिल को, एंड नॉट टू यील्ड और ना झुकना, सरेंडर ना करना। अब हमारा एक उद्देश्य है। तो ये जो टू है, टू से देख लो सेम, जब कोई फ्रेज, कोई लाइन या फिर जो लाइन की शुरुआती वर्ड सेम हो, या फिर एक ही लाइन में अलग-अलग जो फ्रेजेस हो उनमें सेम वर्ड हो, जैसे यहाँ पे टू, यहाँ पे भी टू आ गया, यहाँ पे भी टू आ गया, टू टू टू। तो जब लाइन में फ्रेज सेम वर्ड से स्टार्ट हो या फिर लाइन में सेम वर्ड हो तो उसे हम एनेफ्रा कहते हैं, एनेफ्रा। तो ये लास्ट लाइन है, इसमें क्या है, एनेफ्रा है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है एनेफ्रा। इसी के साथ में पोएम खत्म होती है स्टूडेंट्स। उम्मीद करूंगा समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.